आदाब। Maulana Azad national Urdu university के इस शैक्षिक कार्यक्रम में मैं डॉक्टर अबरार खान, अतिथि प्राध्यापक हिंदी, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के अंतर्गत चलने वाले बीए हिंदी प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम के प्रश्न पत्र हिंदी साहित्य का Itihas प्राचीन एवं मध्यकालीन काव्य के अंतर्गत Itihas और Sahityaetihas विषय पर चर्चा करेंगे। इस शैक्षिक कार्यक्रम को देखने के बाद आप Itihas का अर्थ एवं परिभाषा बता सकेंगे, Itihas दर्शन पर विचार कर सकेंगे, Itihas के प्रति भारतीय तथा पाश्चात्य दृष्टिकोण से अवगत हो सकेंगे, Sahityaetihas के अर्थ एवं परिभाषा पर विचार कर सकेंगे, हिंदी साहित्य के Itihas से संबंधित प्रमुख ग्रंथों व उनके लेखकों के नाम से भी अवगत हो सकेंगे। विद्यार्थियों, किसी भी घटना का अपना Itihas होता है। किसी घटना के घटित हो जाने के बाद उसके विषय में विभिन्न इतिहासकार अपने सिद्धांत के अनुसार अपना मत प्रकट करते हैं। उस मत में उस इतिहासकार का अपना एक दृष्टिकोण होता है। Itihas का भी अपना एक दर्शन होता है। इसमें भी भारतीय इतिहासकारों का अपना दर्शन है तथा पाश्चात्य इतिहासकारों का अपना अलग दर्शन है। सामान्यतः जिसे हम Itihas कहते और समझते हैं, उसी तरह से साहित्य का भी अपना एक Itihas होता है। हिंदी साहित्य का भी अपना एक Itihas है, जिसके बारे में हमें Sahityaetihas ग्रंथों से ज्ञान प्राप्त होता है। Itihas अर्थ एवं परिभाषा। Itihas का संधि विच्छेद करने पर इति धन ह धन आस बनता है। इसके शाब्दिक अर्थ पर विचार करें तो इसका अर्थ है ऐसा ही था या ऐसा ही हुआ। यहाँ कहीं न कहीं अनुमान की झलक भी विद्यमान है। प्रिय विद्यार्थियों, आपको ध्यान में रखना चाहिए कि Itihas का संबंध अतीत से होता है और इसमें वास्तविक घटनाओं का ही समावेश किया जाता है। डॉक्टर नगेंद्र का कथन है, अतीत के किसी भी तथ्य, तत्व एवं प्रवृत्ति के वर्णन, विवरण व विश्लेषण को जो कि काल विशेष या कालक्रम की दृष्टि से किया गया हो, Itihas कहा जा सकता है। हमारे सामने यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अतीत में तो बहुत सारी घटनाएं घटित हुई हैं, क्या सभी घटनाओं के विवरण को Itihas मान लिया जाए? तो इसमें हमारे समक्ष बात यह आती है कि कोई अकेला इतिहासकार पूरे Itihas का लेखन तो नहीं कर सकता। हाँ, यह अवश्य है कि वह अपनी रुचि तथा योग्यता के अनुरूप किसी काल विशेष या घटना को लेकर उस पर अपने Itihas का लेखन करे। इस विषय में डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त ने बड़ी ही सटीक टिप्पणी प्रस्तुत की है। वे लिखते हैं, अतीत के गर्भ में इतना कुछ छिपा हुआ है कि उसे समग्र रूप में प्रस्तुत करना किसी भी Itihas के वश की बात नहीं है। इसीलिए विभिन्न इतिहासकार अपनी अपनी रुचि एवं दृष्टि के अनुसार अतीत के कुछ पक्षों को अपने अपने शब्दों में प्रस्तुत करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो कुछ देखता है उसमें उसकी वैयक्तिक रुचि के साथ साथ उसके युग की सामूहिक चेतना, उसके बौद्धिक विकास एवं उसकी भावात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव भी मिश्रित होता है। इसीलिए उसका अतीत संबंधी आख्यान भी अन्य व्यक्ति के आख्यान से थोड़ा बहुत भिन्न हो जाता है और इसी भिन्नता के कारण Itihas का अर्थ भी समय समय पर बदलता रहता है। प्रिय विद्यार्थियों, हमें यह जान लेना चाहिए कि दृष्टिकोण के अनुसार घटना का वर्णन भी बदलता है। एक ही घटना को विभिन्न इतिहासकारों द्वारा विभिन्न तरीके से प्रस्तुत किया जा सकता है। इससे उस घटना को समझने में कभी-कभी बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आइए अब हम इस विषय पर विचार करें कि Itihas क्या है।
विभिन्न इतिहासकारों ने अपने अपने हिसाब से इतिहास की परिभाषा प्रस्तुत की है। हीरोदोतस, जो यूनानी विद्वान था, उसने इतिहास के समानार्थक हिस्ट्री शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया। उसने इतिहास को खोज, गवेषणा या अनुसंधान के अर्थ में ग्रहण किया। हीरोदोतस ने इतिहास के चार प्रमुख लक्षण निर्धारित किए। इतिहास एक वैज्ञानिक विधा है, अर्थात इसकी पद्धति आलोचनात्मक होती है। यह मानव जाति से संबंधित होता है, अतः यह एक मानवीय विद्या है और इसमें मानवीय क्रियाकलापों का ही अंकन होता है। यह तर्कसंगत विद्या है क्योंकि इसके तथ्य और निष्कर्ष प्रमाणों पर आधारित होते हैं। यह शिक्षाप्रद विद्या है क्योंकि यह अतीत के आलोक में भविष्य पर प्रभाव डालता है। विको इटली के विद्वान थे। इन्होंने इतिहास के संदर्भ में कहा, इतिहास का निर्माता स्वयं मनुष्य है और मनुष्य की मूलभूत प्रवृत्तियां सदा समान रहती हैं, अतः विभिन्न युगों के इतिहास में भी समान प्रवृत्तियों का मिलना स्वाभाविक है। डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त लिखते हैं, वर्तमान में इतिहास का अध्ययन अत्यंत व्यापक एवं सूक्ष्म रूप प्राप्त कर चुका है। व्यापक इसलिए कि वह एक वर्ग या देश का इतिहास न रहकर विश्व इतिहास बन रहा है, और सूक्ष्म इसलिए कि वह केवल स्थूल घटनाओं का इतिहास न रहकर सूक्ष्म सामाजिक, मनोवैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक प्रवृत्तियों की पारस्परिक प्रतिक्रिया एवं उनके विकास की व्याख्या का रूप प्राप्त कर रहा है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इतिहास को लेकर बराबर विचार परिवर्तन होता रहा है। समयानुसार बहुत सारी विचारधाराएं परिवर्तित होती रही हैं। यदि हम यह कहें कि इतिहास स्वयं में भी एक इतिहास है तो कोई अतिशयोक्ति न होगी। इतिहास दर्शन। इतिहास दर्शन का सीधा सा तात्पर्य है इतिहास का दर्शन। कहने का तात्पर्य है कि इतिहास को जानने या समझने का दर्शन। प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रहे, प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में एक दार्शनिक होता है। किसी भी वस्तु या घटना को देखने का अपना एक दृष्टिकोण, नज़रिया होता है। इस नज़रिए को भी दर्शन कह सकते हैं। जहाँ तक इतिहास का प्रश्न है तो विभिन्न विद्वानों के अपने अपने दृष्टिकोण रहे हैं।
ध्यान रखा जाना चाहिए कि ये दृष्टिकोण समय समय पर परिवर्तित भी होते रहे हैं। इन्हीं बातों को दृष्टिगत रखते हुए एक नवीन विषय Itihas दर्शन की स्थापना हुई थी। Itihas के संदर्भ में विभिन्न विचारधाराओं को समूह रूप में Itihas दर्शन कहा जाता है। पश्चिम के विद्वानों ने Itihas दर्शन फिलॉसफी ऑफ हिस्ट्री का प्रयोग सीमित अर्थों में किया था। डॉक्टर नगेंद्र का कथन है, Itihas दर्शन उन दृष्टिकोणों, विचारों व अध्ययन पद्धतियों के समूह का सूचक है जिनका प्रयोग Itihas के अध्ययन से संभव है। Itihas को लेकर भारतीय एवं पाश्चात्य दृष्टिकोण में अंतर है। Itihas पर भारतीय एवं पाश्चात्य दृष्टिकोण के संदर्भ में हम आगे विचार करेंगे। Itihas के प्रति भारतीय दृष्टिकोण। वेद। वेदों की संख्या 4 है: ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ध्यान रहे, वेदों का महत्व धार्मिक दृष्टिकोण से है, परंतु तत्कालीन समाज की स्थितियों का भी ज्ञान इनसे होता है। इनका महत्व मात्र सामाजिक ही नहीं अपितु आर्थिक, राजनैतिक एवं भाषिक परिस्थितियों के ज्ञान के संदर्भ में भी है। ब्राह्मण ग्रंथ एवं उपनिषद, इन ग्रंथों से भी हमें तत्कालीन समाज की जानकारी प्राप्त होती है। हालांकि इन पर धर्म का अधिक प्रभाव रहा है, फिर भी Itihas ग्रंथ लेखन में इनसे थोड़ी बहुत मदद अवश्य ही ली जा सकती है। महाकाव्य। दो महाकाव्य रामायण और महाभारत से तत्कालीन समाज की आर्थिक, धार्मिक, राजनैतिक, सामाजिक परिस्थितियों की जानकारी मिलती है। इनके समय को लेकर अवश्य ही विवाद है, परंतु इनके महत्व को सिरे से खारिज नहीं किया जा सकता। पुराण, इनकी संख्या 18 है। इसमें मत्स्य पुराण आदि महत्वपूर्ण है। प्राचीन Itihas लेखन के लिए इनकी आवश्यकता पड़ती है। जैन तथा बौद्ध साहित्य भी इस संदर्भ में महत्वपूर्ण है। इस क्रम में जैन धर्म की कई रचनाएं अपना विशेष महत्व रखती हैं। जहाँ तक बौद्ध साहित्य का प्रश्न है तो इस संदर्भ में विभिन्न पुस्तकों के अतिरिक्त सिद्धों तथा नाथों का साहित्य भी महत्वपूर्ण है।
कल्हण। कल्हण की राजतरंगिणी का कश्मीर के इतिहास के संदर्भ में विशेष महत्व है। इसका रचना काल 1148 ईस्वी है। यह ज्ञानकोश है। इतिहास के संदर्भ में इसके महत्व को नहीं भुलाया जा सकता। मध्यकाल के ग्रंथ। मध्यकाल में शासन प्रशासन मुस्लिम बादशाहों के हाथ में था। वे बराबर अपना शासन कूटनीति, राजनीति, धर्मनीति आदि के माध्यम से चलाते थे। विभिन्न मुस्लिम इतिहास लेखकों ने तत्कालीन धार्मिक, राजनैतिक, आर्थिक आदि परिस्थितियों का वर्णन किया है। मुस्लिम कालीन इतिहासकारों की प्रमुख पुस्तकों के नाम इस प्रकार हैं। तारीखुल हिंद अबू रिहान अल बिरुनी, बादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी, शाहजहांनामा मोहम्मद सादिक खां, अकबरनामा और आईने अकबरी शेख अबुल फजल अल्लामी, तारीख़ फरिश्ता मोहम्मद कासिम हिंदू शाह उर्फ फरिश्ता, शाहनामा फिरदौसी, तारीख़ फ़िरोज़ शाही शम्स ए सिराज अफ़ीक, तारीख़ुस सिंध मीर मोहम्मद मासूम, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम और ज़फ़रनामा सरफुद्दीन यज़दी आदि प्रमुख हैं। प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रहे, प्राचीन काल में इतिहास लेखन से अधिक धर्म लेखन महत्वपूर्ण था। इतिहास में शुद्ध ऐतिहासिकता का अभाव दिखता है। धीरे धीरे स्थितियां बदलती रहीं। अंग्रेज़ों के ज़माने में भी इतिहास लेखन हुआ, परंतु उसके इतिहास लेखन के दृष्टिकोण पर भी बराबर प्रश्न चिन्ह लगता रहा है। आधुनिक काल में इतिहास लेखन जारी है, परंतु इतिहास को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत करने के प्रयास के आरोप बराबर लगते रहते हैं। डॉक्टर नगेंद्र का कथन है, भारतीय इतिहासकार ने अपनी संस्कृति एवं जीवन के आदर्शों के अनुरूप ही इतिहास के क्षेत्र में भी संश्लेषणात्मक व समन्वयात्मक दृष्टिकोण का परिचय देते हुए उसमें सत्यम, शिवम व सुंदरम के समन्वय का प्रयास किया, जो उसकी परंपराओं को देखते हुए उचित व स्वाभाविक कहा जा सकता है। इतिहास में किसी प्रकार का घालमेल न करते हुए साफ तौर पर इतिहास लेखन करना चाहिए। इतिहास के प्रति पाश्चात्य दृष्टिकोण। इतिहास के संदर्भ में जहां भारतीय दृष्टिकोण आदर्शवादी रहा है, जिसमें धर्म का प्रमुख प्रभाव रहा है, वहीं पाश्चात्य इतिहासकारों का दृष्टिकोण यथार्थवादी रहा है। Herodotus, Vico, Darwin, Kant, Marx आदि ने इस संदर्भ में प्रयास किए थे।
वर्तमान में विकासवादी सिद्धांत को स्वीकार किया जाता है। प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रहे, अब तक के जो इतिहास से संबंधित दृष्टिकोण हैं उनमें से किसी को भी पूरी तरह से सही या पूर्ण नहीं कहा जा सकता। विभिन्न क्षेत्रों में कार्य करने वाले विकासवादी चिंतकों में भी परस्पर एकरूपता नहीं है। ध्यानपूर्वक देखें तो डॉक्टर नगेंद्र के शब्दों में डार्विन का विकासवाद प्राणीशास्त्र में लागू होता है, वहीं मार्क्स का अर्थशास्त्र में, स्पेंसर का भौतिक विज्ञान में या बर्गसां का मनोविज्ञान में लागू होता है। हमारे विचार में नियम और अनुशासन का यह विरोध अवैज्ञानिकता एवं अराजकता का ही पोषक है। किसी भी विषय में कुछ न कुछ नियम तो बनाने ही पड़ते हैं। इतिहास का लेखन भी किसी न किसी नियम को दृष्टिगत रखते हुए किया जाना चाहिए। प्रिय विद्यार्थियों, आगे हम साहित्य इतिहास का अर्थ एवं परिभाषा पर विचार करेंगे। साहित्य इतिहास का सीधा सा अर्थ है साहित्य का इतिहास। प्रत्येक साहित्य का अपना इतिहास होता है, चाहे वह हिंदी साहित्य का इतिहास हो या उर्दू, अरबी, फारसी, संस्कृत आदि का इतिहास हो। उस साहित्य के इतिहास में तत्कालीन सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आदि परिस्थितियों का विवेचन होता है। साहित्य का इतिहास में एक पक्ष नहीं अपितु विविध पक्षों पर विचार किया जाता है। जहाँ तक साहित्य के इतिहास की परिभाषा का प्रश्न है तो इस संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है, जबकि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, तब यह निश्चित है कि जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उनका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। प्रत्येक काल में जनता की चित्तवृत्ति भी होती है। जनता जिस प्रकार के साहित्य को रुचिपूर्वक पढ़ती है, लेखक उसी प्रकार के साहित्य का सृजन करने में रुचि लेता है। जनता की रुचि का प्रभाव तत्कालीन साहित्य पर भी पड़ता है।
इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। इस संदर्भ में डॉक्टर बच्चन सिंह का कथन है, Sahityaetihas लेखन एक प्रवहमान और गत्यात्मक प्रक्रिया है। यह सत्य ही है कि Sahityaetihas लेखन लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, क्योंकि विभिन्न पुस्तकों का प्रकाशन समय-समय पर होता रहता है। नए वाद चलते रहते हैं। उन नवीन वादों की चर्चा भी हिंदी साहित्य के इतिहास की पुस्तक में आवश्यक होती है। प्रिय विद्यार्थियों, आइए अब हम प्रमुख Sahityaetihas ग्रंथों के विषय में जानें। हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित विभिन्न पुस्तकों का प्रकाशन हो चुका है। कुछ विशेष रूप से भाषा पर हैं, कुछ किसी विशेष कालखंड में प्रचलित वाद पर हैं। प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रहे इनमें से कुछ पुस्तकें अनुवादित भी हैं। इसके साथ साथ कुछ पुस्तकें ऐसी हैं जो पूर्ण रूपेण हिंदी साहित्य का इतिहास की पुस्तकें नहीं मानी जाती हैं। इनमें हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रारंभिक रूप व प्रयास अवश्य मिलता है। ये इस प्रकार हैं। इनके अलावा हिंदी भाषा एवं साहित्य से संबंधित अन्य ग्रंथ भी समय समय पर प्रकाशित हुए हैं। प्रिय विद्यार्थियों, इस शैक्षिक कार्यक्रम के अंतर्गत हमने इतिहास का शाब्दिक अर्थ है ऐसा ही था या ऐसा ही हुआ। इतिहास के संदर्भ में विभिन्न विद्वानों यथा हीरोदोतस, विको, गणपति चंद्रगुप्त आदि ने अपने विचार प्रकट किए हैं। इतिहास दर्शन का सीधा सा तात्पर्य है इतिहास का दर्शन। पश्चिम के विद्वानों ने इतिहास दर्शन फिलॉसफी ऑफ हिस्ट्री का प्रयोग सीमित अर्थों में किया है। इस संदर्भ में भारतीय एवं पाश्चात्य इतिहासकारों के दृष्टिकोण में अंतर है। भारतीय इतिहासकारों ने वेद, ब्राह्मण ग्रंथ एवं उपनिषद, महाकाव्य, पुराण, जैन तथा बौद्ध साहित्य मध्यकाल के विभिन्न ग्रंथों से इतिहास को लिखने का कार्य किया है। इतिहास के प्रति भारतीय इतिहासकारों का दृष्टिकोण आदर्शवादी रहा है, जबकि पाश्चात्य इतिहासकारों का दृष्टिकोण यथार्थवादी रहा है। Sahityaetihas का सीधा सा अर्थ है साहित्य का इतिहास। साहित्य के इतिहास में तत्कालीन सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आदि परिस्थितियों का विवेचन किया जाता है। जनता की रुचि का प्रभाव तत्कालीन साहित्य पर भी पड़ता है। प्रिय विद्यार्थियों, आशा है कि यह शैक्षिक कार्यक्रम आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। इस विषय पर और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए इन पुस्तकों को देखा जा सकता है। हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास डॉक्टर रामकुमार वर्मा, हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास प्रथम खंड डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त, हिंदी साहित्य का इतिहास संपादक डॉक्टर नगेंद्र, सह संपादक डॉक्टर हरदयाल। प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस चर्चा में बस इतना ही। जल्द ही हम एक नए शैक्षिक कार्यक्रम के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। आदाब।